असलाम अलेकुम, आज हम बात करने जा रहे हैं न्यूस पेपर के वाले से, न्यूस पेपर रेडिंग कितनी जरूरी है और न्यूस पेपर रेडिंग कैसे करनी चाहिए, और न्यूस पेपर रेडिंग या फिर न्यूस शुनना, आपको आपके किसी भी टेस्ट के अंदर, आ तो आपको करेंट अफेर से अगाह रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आपको पता होना चाहिए कि आपके इर्द गिर्द आपके मुलक के अंदर और इंटरनेशनल स्फेर के अपर क्या हो रहा है तो वह आपको नॉलिज मिलता है निउजपेपर से तो आपको अची ऑपरशुनिटी लेकर आया हूं जो लोग पूरी वीडियो देखेंगे इंशालों को बहुत फाइदा होगा तो मारे से लोगो सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर करना बोलिए का ता कि आप तक आने वाले जितनी भी वीडियो है वह पहुंच सके लिए आपने बैल उनको भी जरूर दबा लेना है तो जी आज हम बात करते हैं न्यूश पेपर इंपोर्टन्स के वाले से न्यूश पेपर पढ़ने की इंपोर्टन्स क्या है और न्यूश पेपर आपको क्यों पढ़ना चाहिए अब हम बात कर लेते हैं कि सबसे पहले जी न्यूश पेपर अगर आप पढ़ते हैं तो आपको यह पता चलता है नियूज पर पढ़ने के आपको दो फाइदे होगे एक आपको फाइदा आपकी कंट्री के अवाले से होगा और दूसरा आपको इंटरनेशनल आवाले से होगा अब उन दोनों में क्या फ़र्रक है सबसे पहले अगर हम बात करते हैं अपने मुलक के रहें अगर निवस्पेंब饭 पर पढ़ते हैं या अपर हम न्यूज चुनते थो मैं क्या फाइद होगा सबसे पहले जी आपको ये पता चल जा जाता है कि आपके मुलक के अंदर क्या काम हो रहा है करेंटली अभी आपके मुलक के अंदर क्या काम हो रहा है आपके मुलक के अंदर न्यू डिवेल्मेंट्स कौन सी हो रही है बेसिकली पाकिसान के अंदर होने वाले हर अच्छी खबर या बुरी खबर का आपको पता चलता रहता है उ जो आपके मुलक के अंदर हो रहे हैं आपको बदा जल जाते हैं नमबर दो पर बिंग अचीवमेंट इतनी प्योती हैं मुलक के अंदर आप जैसे शाह जेब रिंद ने रीस हैंडी दुबई के अंदर एक इंडियन जो राना सिंग है यू एफसी फाइटर के अदर इसको हरा सब्सक्राइब जारह रहा है तो पाकिसान के लिए अचीवमेंट भी है और ये गेम्स के वाले से हैं कि बड़ी पेश्रफ भी है कि पाकसं बॉक्सिंग अंदर भी जा रहा है और ये आपके इंटर इंटर्व्यू के अंदर भी आपसे पूच हो आपकिसान ने इनका पता चलता रहता है तो आपको बड़ी एक्जीवमिट जॉबकि मुलों के अदर हो रही आपको पता चलता है उसके बाद कोई बीडियो पर्जेक्ट हैं जितने भी नहीं प्रोजेक्स जो कंट्री के अंदर शुरू होंगे यह पिर जो आने वाले हैं उनके वाले से आपको पता चलता रहता है सबसे पहले अगर मैं इसकी एग्जेंपल आपको दूँ तो जो रैकोडिक का मामल है आपको पता है कि बोड़ी सान के अंदर सोने क के जखायर तांबे के जखायर और बड़ी एहम और मैटल जो इंपोर्टेंट दाते हैं उनका जखीरा मिले तो उनका जो कुछ अर्सा पहले एक बड़ा इशू बना हुआ था बड़ा मसला था कि रेकोडिक में आके खुदाई करनी है नहीं करनी स्टेय और जा रहे थे कि अंदर पूछ लेते हैं जी कि रेकोडिक क्या पाकिसान की एकनॉमिक इकनॉमिक इशूस को रिजॉल्व कर सकता है या पिर पाकिसान की मौशी जो किसम बड़ा सकते है तो आपको पता होना चाहिए और आप उस पे बोल सके दो तीन पांच मिनट अगर आपके पास नॉल से आएगा और इसके साथ जितने भी पाकिसान के किसे दूसरी कंट्री इसू चल रहे होते हैं अभी जो पाकिसान के क्रेंट्री इसू चल रहे हैं नंबर वन पे आपको पता है कि हमारा कश्मीर का इसू है तो वह चल रहा है उसके बाद पाकिसान इसराइल को तसलीम नहीं कर दो, तो हम आपको तसलीम कर लेंगे हम आपको कर लेंगें जिसमें डू स्टेट सलूशन है कि पाकिसन के जाता है, के इसराहिल के अंदर इसराहिल पर भी एक मुल्क हो और इसके सासद एक फलिस्तीन भी हो तो दोनों कंट्रीज वहाँ पर मजूद हों ना के सिर्फ इस ित्रा ही लोग जो के मुस्लमानों पर जुलम कर रही है तो इस तरह की मामलात आपको पता होने चाहिए और इसके सासद जितने भी शूबम पड़ी है घ government c thumb क्रीद नहीं ठीडिए और बेसिकली कैसे ब्लद चलेगा गर्मिंट ग्र Depam क्यों नहीं खुरिदी किसांइ चाहते हैं कäre रेड उनको अच्छा मिले पांको जो पिछले साल साम्ध टाइस के अंदर जो गंडम आयी थी जो असिसेंट कमिशनल्र हदरात थे उन्होंने आकर गरों में चापे मार के अमारे गाउं के अंदर खुद आकर चापे मार के लोगों ने गंदम उठाई जिन लोगों ने अपने खाने के लिए रखी होई थी और उनके भी गुदामों से गरोश आगे गंदम उठा के लेगे गवाव में इस तरह मौल होता है कि आपके बास जो गंदम आती है आप सिर्फ उतनी सेल करते हैं जितनी आपको जूरूर दोती है फरस करें जी आपके बास गंदम आगी है पांच लाक रुपए की या फिर आपके है की चार्श मान आप रख लेते हैं जैसे जैसे आप बीख टाती है आप वैस्टते रहते हैं करते हैं जाश है कर दो कि या पिर उचिनों को फॉट कर रहे हृना उन्हे हैं क्या और तो पड़ collector को ईसी पैड़ jal करते हैं उनके पास प्रीन Safety वोग्त ग्राव जो साउसर होना उनका जो 100% या 90% जो उनका dependency होती है वो गंदम के ओपर ही होती है तो इसलिए फिर वो लोग जो है वो गंदम को अपने पास रखते हैं जितनी पर पढ़ती रहती है वो उतने उसने हिसाब से बेचते रहते हैं तो आपको ये न्यूश्वेपर से बदा चलेगा के भई आपको के अनदे है जो गंदम का क्राइसित है क्यों है और अभी जो जब गंदम खरीद में रही तो क्यों नहीं खरीद दी तो आपको ये पता होना चाहिए उसके बदी आप न्जुन अबर ये पटते हैं कि इंतरनेशनल जो डुनिया है उसके अंदर क्या हुर रहा है पहले वियस्ट की तरफ डुनिया का जुकाउ ज्यादा था अब वो इस की तरफ आह रहा है अब वह जो है एश्या की तरफ रहर है आप को पताश लेगा निज मेपर एडिटोरीर पढ़ने से और शकेसासर नूइज मेपर पढ़ने से उसके साथ जी कन्फलिक जो चल ले होते हैं दुनिया के अंदर जितने भी जार लिए जिसमें हम अगर हम गिनें तो नमबर वन पर पर आ जाता है जी पैलेस्टाइन इस्राइल एश्यू नमबर डूबर मारे पास आ शूरा है तो अगर वो इंटर्व्यू के अंदर आप से पूछ लेते हैं जी के एरान और सौदी अरब का जो आपस में तालुकाती खराबी चल ले उसका पाकिस्तान के ओपर इंपक्ट क्या है तो कभी जो बचा न्यूस्पेपर नहीं पढ़ता उसको कभी पता नहीं चलेग उसके लावा जी जितना भी या फिर वो यह भी आप से इंटर्वियू में पूछ लेते हैं कि जी जो जो रश्या और युपेशन की बाहर चल लिए है उसके अंदर पाकिस्तान का स्टांस क्या है पाकिस्तान क्या चाहता है कि मौन मामलात कैसे यालो फलस्तीन और इस्राइ उसके बाद जी गेम्स होती है कि दुनिया के अदर जैसे क्रिकट वर्ड कप आने वाला T20 वर्ड कप है उसके लब पहले फीफा वर्ड कप हुआ है जो के अर्जंटीना जीता है और फ्रांस आ रहा है तो वह हर दफा इंटर्व्यूस के अंदर भी और पूछ लेते हैं टेस् अवर्ड कर चाहिए जर्ण कॉोंच सी थी जब अकर पाकिसान रहनराप वह या फर पिर जी तौूत हो भी जैसे के पाकिसान ने होकी पांस गया था अप्र पाकिसान नहीं गाज़ा था जपा के साथ हिंग्ड अगर पाकिसान को क्या जाई है जो अकर शिचान के और नो आई एमफ से करदा लेना चाहिए कि ने आप क्या समझते हैं तो आप क्या बदाएंगे जब आपके पास एक knowledge base होगी जब आपने knowledge कठा गिया होगा जब आपने news paper पड़ा होगा तो आपको clear होगा कि यहां भी लेना चाहिए या ने यह मैं अभी आपके लिए मैं काम करने जा रहा हूँ जिसकी मैंने आज आपके लिए announcement भी करनी है कि मैं इंशालला मैं एक newspaper opinion और जो है newspaper आपको शुरू करवाने जा रहा हो अपने YouTube चैनल के उपर जिसके अदर क्या होगा कि मैं आपको newspaper के अदर जो भी पाकिसान अफेज हैं grant अफेज हैं और वर्ड अफेज हैं opinions अडिटोरियल्स हैं मैं इस पंद्रा मिन्ट ये 20 मिन्ट की वीडियो के अदर मैं आपको बताया करूंगा हम एक auditorium पाढ़ लिया करेंगे या एक जो best of the best उस दिन dawn paper के अदर आया होगा वो हम देखा करेंगे इसको पढ़ा करेंगे मैं उसको आपको मुझका अलफाज के synonymous भी बताया करूंगा उसकी pronunciation क्या है असल में वह लफज है क्या तो आपको वह भी पता होना चाहिए जैसे ये वर्ड अपके सामने अब आप लोग इसको रिप्रोच्मेंट भी पढ़ते हैं लोग इसको रिप्रोच्मंट भी पढ़ते हैं लेकिन इसका असल जो pronunciation है वह जी रिप्रोच्मा अब जब आप इंटर्व्यूर के सामने जाके वर्ड रिप्रोच्मा बोलेंगे जब आप इंटर्व्यूर के सामने जाके रिप्र पर अडिटोरियल ऑपिणियन डिली कम एक उपिणिया करेंगे जो सबसे अच्छा होगा अब वो पढ़ने से वो सुनने से आपको क्या होगा आपकी त्यारी इतनी इच्छी हो जाएगी आपको करांट अफ़े क्लेर हो जाएगा इंटरनेशनल अफ़ेर हो जाएगा और उसक जबूर देखने हैं आपने जबूर अमारे चैनों को सब्सक्राइब लाइक चेर करने हैं और अमारे चैनों को स्पोर्ट करने हैं दौाओं में याद रिखेगा स्टेट यून अलाफोड